फ्रेंड्स, आज 2022 की शुरुआत में जब हम दावोस में ये मंथन कर रहे हैं, तब कुछ और चुनौतियों के प्रति सचेत करना भी भारत अपना दायित्व समझता है। आज ग्लोबल ऑर्डर में बदलाव के साथ ही एक वैश्विक परिवार के तौर पर हम जिन चुनौतियों का सामना करते रहे हैं, वो भी बढ़ रही हैं। इनसे मुकाबला करने के लिए हर देश, हर वैश्विक एजेंसी द्वारा कलेक्टिव और सिंक्रोनाइज एक्शन की जरूरत है। ये सप्लाई चेन के डिसरप्शन, इन्फ्लेशन और क्लाइमेट चेंज इन्हीं के उदाहरण हैं। एक और उदाहरण है क्रिप्टो करेंसी का। जिस तरह की technology इससे जुड़ी है, उसमें किसी एक देश द्वारा लिए गए फैसले इसकी चुनौतियों से निपटने में अपर्याप्त होंगे। हमें एक समान सोच रखनी होगी। लेकिन आज वैश्विक परिदृश्य को देखते हुए सवाल ये भी है कि मल्टीलेटरल organisations नए वर्ल्ड ऑर्डर और नई चुनौतियों के निपटने के लिए तैयार है क्या? वो सामर्थ्य बचा है क्या? जब ये संस्थाएं बनी थी तो स्थितियां कुछ और थी, आज परिस्थितियां कुछ और है। इसलिए हर लोकतांत्रिक देश का ये दायित्व है कि इन संस्थाओं में reforms पर बल दे, ताकि इन्हें वर्तमान और भविष्य की चुनौतियों से निपटने में सक्षम बनाया जा सके। मुझे विश्वास है दावोस में हो रही चर्चाओं में इस दिशा में भी सकारात्मक संवाद होगा।